मेवातनू के बोडी कोठी के समेप ट्रक वे हरियाना रोडवेज की बड़ी जोरदार भिढनत हो गई हरियाना रोडवेज बस में सवार करीब दो दर्जन से अधिक यात्री गंभी रूप से घायल हो गई जिसमें दो लोगों की आँखे खराब होने की खबर मिल रही है बस एक्सिडेंट से पूरे मेवात में मातम चाया हुआ है सनिवार की सुबह करीब 11 बजे खुनी रोड के नाम से जाने जाना वाला दिल्ली अलवर रोड पर बोड़ी कोटी के पास एक हरियाना रोडवेज बस और ट्रेक की आमने सामने से जोरदार भिढनत हो गई जिसमें करीब 20 लोग गायल हो गई एकसिडेंट के बाद आस पास के लोगों ने गायलों को उपचार के लिए नजदी की अलाप या हॉस्पिटल मांडिकेडा पहुँचाए गया कुछ लोगों की हालत को गंभीर देखते हुए उन्हें नलड मेडिकल कॉलिज रैफर कर दिया गया कुछ लोगों को दिल्ली अलवर रोतक के लिए भी रैफर कर दिया गया है जम्यत उलेमा हर्याना के सदसे मौलाना साबिर मजाहिरी ने जखमी लोगों की पूरी हेल्प करते हुए इनसानियत का सबसे बड़ा फर्ज निभाया है और कहा कि अगर जखमियों को बलड की जरूरत पड़ेगी तो जम्यत उलेमा उसका भी इंतजाम करेगी जम्यत उलेमा हर्याना सरकार से अपील करती है कि गायलों के लिए मौनासिब मौावजा दिया जाए और खूनी रोड को जल्द से जल्द फॉर लाइन किया जाए नूज एब्यारो रिपोर्ट मुझे लगबग एक गंटा पहले जानकारी मिली की बोड़ी को ठीक है नजदीक में एक रोड़ बेज बस का एक्सिडेंट हुआ और उसमें जानकारी मिली के 20 से 25 लोग जख्मी भी हुए है बहुत दुख हुआ और मुझे एक साथा ने जानकारी दी कि मौलाना साबीर मजाहिरी कुछ साथियों को लेकर के मेडिकल कॉलीज नलड पहुँचे हैं मैं तुरंट यहां पहुँचा और मैंने देखा मौलाना साबीर मजाहिरी की जो मेहनत रही और जो लोग जख्मी थे उनके परीजनों से में मिला और डॉक्टर से बात की कुछ लोगों को यहां से रेफर कर दे गया है अन्य होस्पिटल्स में जैसे की रोहतक, दिल्ली, अलूर लेकिन हालात कुछ लोगों के इतनी ज़्यादा गंभीर हैं उनके लिए दुआएं करें पूरा इलाका मेवात उनके साथ में हैं हम भी उनके साथ में खड़े हैं और हम अहर्याना सरकार से यही गुजारिश करेंगे जो लोग उसमें जखनी हुए हैं, घायल हुए हैं उनकी लिए मदद करें, उनके लिए मौँ जाते हैं फॉरलेन जो यह रोड है, इसके बारे माप क्या कहते हैं फॉरलेन रोड तो नहीं है, यह नेसल हाइवे होते हुए भी यह सिंगल रोड है और इसके लिए हमारी साल 2018 ऐसे मैंने खुद ने बना हाथ से इस पर खूनी रोड इसका नाम दिया लेकिन सरकार नहीं सुनएगी और हम लोग ने काफी इसके लिए आवाज उठाई हैं और हम आज भी यह कहते हैं कि इस रोड को जब तक फॉरलेन नहीं बनाया जाएगा, यह हाथसा ऐसे ही होते रहे हैं इलाका मेवात में आज बहुत बड़ा हाथसा हुआ है हरियाना रोड बेज के एक्जिडंट होने की वज़े से जिसमें तरजनों लोग जखमी हो गया और हालात इतने नाजुकते बड़े चोटिल और बड़े जखमी होए हैं जमियत उलमा ने नौजवान साथियों के साथ उनकी पूरी हेल्प करी है और इस उत गम का इज़ार किया है जिसमें से दस बारे लोग मेंडिकल लड़ लड़ होस्पिटल में हैं जो डॉक्टर पूरी रेख देख में अच्छा उनका इलाज कर रहे हैं माशाला और कुछ माड़ी खेडा में हैं आगे हम परिजनों के लिए इस गम की शरीक में पूरा इलाका मेवाद खड़ा हुआ है हर्याना सरकार से जमियत उलामा हिन पूरजोर अपील करती है कि जो हर्याना रोड़ बेज में जख्मी हुए हैं उनके लिए मुनासिब चल्द मावज़ा दिया जाए